डिऊ हेलु गार्ण व्लकमर्ट यैंट प्रेग्टर आज चुलिए प्रेंड आज क्लव हमारे वीडिदी बूस्टर के बारे में आज मैं आपको एक अच्छा से गानाने के बारे में बताएंगे और यड़ि आपको बना के दिखाएंगे जो कि आप असाने तरीके से we Guy बुष्टर को बना सकते हैं और इसको एक कुमेंट जो आपका रिपेरिंग करने में जो भी नॉर्मल है लो इंपेर पंद्रों भोड तक आप पांसो मिली एंपेर एक एक कुमेंट है उसको चेक कर पाए ने चलिए प्रेंट एक सोटा से इंट्रों को बाद इस वीडियो को स् जाने से आपको यह फावरोली कांच मिल जाएगी टुकडा-कुडा तो उसी टुकडा से मैं लिकाया हूं सो रुपय का असपास अब लेने से हो जाएगा तो उससे भी कम भी अप ले सकते हैं तो चलिए फ्रेंट इस डबा को मैंने कुछ इस तरह करकर रखा हूं और उसको प्रेंट को चिपकाएंगे आप एक अपने अनुसा डबा को त्यार कर सकते हैं और इसको बना सकते हैं डिसी बुष्टर को चलिए प्रेंट डिसी बुष्टर का डबा को इजली यहां पर चिपका लेते हैं झाल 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 चलिए प्रेंट यहां पर मुझे एक जुरत पड़ी कि डिसी बुष्टेज है बक कन वाटर का जो आश्टे ब्रावन वाला है तो आश्टे ब्रावन बद बद बकन वाटर आपको मार्केट में मिल जागा मार्केट बे दे दियाँ, वहाँ से जाके भी आप परसिच कर सकतें इस बखन वाटर को तो चली प्रन यहाँ पर बखन वाटर में दिया हुँआ आपइगाएंगा ड्राइगराम को भी समझाएंगा, छिवरण यहाँ पर बखन चिले प्रेन यहां पे बकन वाटर में एक प्रिसेट लगा हूँ जिस प्रिसेट को मैंने खुल दिया हूँ ट्राइ करने के लिए और इसका भी कनेक्शन बताऊंगो जिससे कि आप इसली आप इस बकन वाटर को उज़ कर पाऊगे चिले प्रेन यहां पे 4007 नमबर का मुझे डावड का उज़ करना होगा और 425 वोल्ट का कपिसीटर आपको उज़ करना होगा और यहां पे बारेज़ जिरो पारटा सर्मा एक एंपियर दो इंपियर जो इतना का भी योग कर सकते हैं लास्ट तीन इंपियर तक का टासरमा इस प्रेंट यहां पे मारा जो सारा चीज हो चुका है और यहां पे टासरमा को इस जगह पे इस्टोर करेंगा अपना अनुसार कहीं भी अप लगा सकते हैं तो मैंने कुछ डिजाइन के अनुसार यहां पे इंस्टोल किया हो ताकि हमारा जो सारा सेटप अच्छी तरीका से हो जाए और यहां पे इस एरन से यहां पर होल करेंगा और यहां पर एक को स्कूरूब लगाएंगे अच्छा सा जो हमारा काम कर जा हैं जिससे के आपका काम ने करेगा बड़ डियाइनिंग में थोड़ा सा कमी है इसको भी अगला नेक्स्ट वीडियो में आपको सुधार किया जागा तो चलिए प्रेंट यहां पर इस सरकी डियाग्राम को समझ लेते हैं उसके बाद यहां पर सारे कनेक्शन को करेंगे यह एक जो हमारा है टस्फफ़र्मा इसी का यहां पर बारे जिरो बारा लगबग 15 व्सट आउट ellाथ्पूस में आपको देखने को मिलेगा लगबग जो मार्कर्ट देइंगें यह हमारा टस्फफर्मा ह plant люб यह उ सब्सवर्घंट करेंगें यह च्छा काम करती है जितना बोल् सब्सक्ति अन्दर हमारा का कर सकते इस वार्ट से अंदर में हम आपकु रहे आव जो की आपको दिखेए इंगे कुछ इस तरह का सेंबल आपको दिखेगा यह सें इसी तरह का सेंबल से आपको काम करेंगी है यह फिनलए एक का सिर्छा यहांपर हिसके और यह करें नाल यहां पर एक करदेंगा यह करता हुळ आपका पोज़िटिव हो गया यहां। इसको एक कर देंगे, इसको एक कर देंगे, यह हमको यहाँ पर नेगेटिव मिल जागा, यहाँ पर टस्फर्मा का जो दो तार आई वी उसको यहाँ पर किनेट करेंगे, कुछ इसी तरह के से यहाँ पर जो डावड का निसान है, यहाँ पर कुछ इस तरह के से यहाँ पर काम गुष्टर में क्रेंट कर दिया है यह सो में ऊंड कर दिया है दोनों के बीन प्रस लिकर यह दोनों के बीच में एक कपिसिटर लगाना पड़ेगा जूकि मैंनेWW 475 का यहा पे 50 वौल्ट का लगा है तो यह जो दो तायब जो है 30mara 400 वोल्त तक का एक काम करेंगी तो 25 वोल्ट का भी नॉर्मल आप यहां पर लगा सकते हैं चलिए फ्रेंट यहां डेसी बूस्टर में जाने कबाद आपको यहां पर एक प्रिसेट मिलेगी जिसको खोल देनी है और यह दो एक पॉइंट मिलेगी यह दो पॉइंट को ही इस वोल्म में लगान होंगा तो चलिए फ्रेंट यहां पर जो है डेसी बूस्टर में आउट्पूट मुझे माइनस प्लस मिल गी जो कि एक वोल्ट से लेके जितना वोल्ट आप लेना चाहते हैं 15 वोल्ट तक आपको 18 वोल्ट तक आपको मिल जागी तो यहां पर आउट्पूट में मुझे जो आउट्पूट आपको मिलेगी तुछ लिए फ्रेंट यहां पर एक डिश्टल वोल्ट मीटर लगाओं इसका भी कनेक्शन जान लेते हैं डिश्टल वोल्ट मीटर में एक वोल्ट तार एक ब्लेक तार एक रेट तार को डारेक्टली आप प्रसरमा को जो वोल्टेज आ रह इस सेंसर का आउट्पूर सेक्शन में कितना वोल्ट कब मिल रही है इसके लिए यहां पर आपको क्नेक्ट करना होगा तो यह डियाग्राम आप पुरी तरीके सा समझ चुके हैं और इसका पूरा क्नेक्शन करके आपको दिखाऊंगा इसका जो डियाग्राम का लिंक है डि साथ मेंबरसिप आप जोन करें जो की जोन का प्टम आ रहा है वास्ते जाके आप हमसे डारेक्ट लिए चैट कर पाएंगे और बात कर पाएंगे नौर्मली आप कोमेंट करके भी हमसे राये ले सकते हैं लेगन ज्यादा आपको दिक्क्त हो रही है तो आप जोन का बटम क् मा रहा है इसको यहाँ पर करने कर करने के मुझे जूरत नहीं है यहाँ पर टेप मारके परक देंगे ची लिए फरेंग को टेप मारकी करने लिया हूं और यहाँ कि दो कपिर कोई फिलाल वूस करते हैं लेकिन प्रिण notorie कर दिया हूं जैंसे क्राइम का निसार यहां पर होगा मैं आगे विडियों भी दिखाऊंगा किसे करना है फिलाल सब कुछ वह से ही ठीक ठाक है तो चलिए फ्रेंट को बनाने के लिए दो डावड को लेना है और दो डावड को निसान एक तरफ का निसान कुछ इस तरह से कनेट करना है तो देखि डावड करने यहां पर दो जोड लेना है इसको भी आप एजली जोड लेंगा कुछ इस तरह से आप बी रिज रेक्टिफायर बना सकते हैं डावर मत आपको समझा दिया हैं पिलाले यहां पर भी में करके दिखा दो अब यहां पे इस त तर्मा में शॉल्ट्रिंग कर लेते हैं प्रेंच, चुछलिए प्रेहन युद्र होगा तकी अच्छ से शोल्टिंग इपका नहीं पकड़ेगा है और मेहार पुरह तरीके से हीट होना चाहिए नौर्मल श्योडेंी आड़ेog 선 यहां पर Haulडिंग निहें कर सकती मैनने आप स्षॉलडिंग कर लिया हूं कि अब प्रशिय यह प्रहें सिपिखना मैनस प्रस देखते हुए इसका सिटर म stimulus धिया हुए म давर SL इसनग जो कि आपको समझ मां जागा किदर क्याब करनी है तो बहुत हमाना चलिएप पर इसको कर लेते है चुछ लिए इसको बनाना और आप ली घर में ना सकते हैं तो चलिए फ्रेन्द हमारा दूक्ष में करता हैं बाद में हम चेंज करेंगाम हुई तो मैं इसलिए पता इहाँ पर क्लश्च का अब पड़ेन दिखाएंगे मैण कुर्टी को तक है अगर अगर वीडियो में आपको दिखाएंगे डियाग्राम में वही कनेक्शन दिया जो मैंने किया है तो चलिए फ्रेंट यहाँ पर इसको कनेट कर लेते हैं तस्वर्मा का दो वायर को उसके बाद यहाँ पर चेक कर पाएंगे फिलाल मैं यहाँ पर दो वायर को कनेट करता है माइनस प्लस जो कि माइनस है कपेसिटर पर और यहाँ पर दो जो कि मुझे आउटपूट वोल्टेज मिलेगी इसमें मैं कनेट कर लेता हूं जहां से मुझे आउटपूट वोल्टेज मिल जाए तो चलिए फ्रेंट यहाँ प पे यह नहोंगी तो इन में प्लस मायनस को देखते विए connect करने हैं एक डिसी जो converter है यह आपका down converter है step hop न एक step down converter step down converter आपको market में इजे ली मिल जाएगी और नहीं मिलेगे तो मैं link description में दे दिए होण से का purchase कर सकते हैं यहां पर मैंने मैं एक preset को खोल के रखाऊं इस preset को बारे में बता हो डाग्राम में कुछ उसी तरीके से आपे मैं connection करूंगा है इस volume में इस volume में जो एक volume का switch के connect होगा और जो कि डाग्राम में सूच के connection ने दिया सूच आप इजली कहीं से भी आप लगा सकते हो इसे भी कोई दिक्कत नहीं है पचले पर यहां पर सूच के लिए इस वायर को खोलते हैं एक point को और इसको सूच के साथ connect करके इस से capacitor के साथ working करेंगे और जो हमरा सारा चीज़े काम करे आप यहां पर जोड़ लेते हैं तो इसको यहां पर soldering कर लेते हैं और इसली यहां पर कर पाऊगे तो यहां पर मैंने soldering कर लिए और इससे जो output मिलेगी जो दूसरी वायर को जिससे यहां से मैं ले रहा हूं इस सूच से और यह सूच के काम करेंगे इससे कोई जद़ यह नहीं है तो यहां पर मैंने connect कर लिया हूँ स्वीज के लिए होर इसको मैं आपको यहाप प्रिकन तो बिस भूलट के साथ इस सुऊच्ट के साथ, उसके लिए अलग से सुच्ट लगाना पड़ेंगा आपको, तो आप उस सुच्ट को भी लगा सकता है, चीलिए फिरेज़हां एक tobs, आपको शुच्ट को बिल्गासकता है, चीलिए फ्रेंट, यहां पर, वायर को ही लिकालना है तुछ लिए फ्रेंड एक के ये वायर है हमारा यहां पर तीन वायर है तीनों मैंसे दो वायर सोट है जिसे कि यहां पर फ्रेंड कोई दो वायर सोट है तो दो वायर को भी यहां पर जोड़ेंगे जो कि आपको मॉल्टिमेटर में सही से आप चेक करके आप यहां पर जोड़ सकते हैं तो चलिए फ्रेन यह आपके connection को करते हैं एक हैं आपर साफ-साप दिख जागा आपको एक में इस वायर में connect करते हैं थोड़ा सा प्रोलम होरे हैं यहां पर फ्रेन connect कर लियां एक पोईंट को दुसरा पॉइंट जो बसगी दो क्यासिक में किसी में किनैटर के काम कर सकते हैं तो फ्रेंडि इससे प्रिसेट को अच्छी तरह से कोनेट करने के बादि इससे डिसी इसुलानीच के लाइन देना है नहीं तो आपका जो डिसी जो बक कनोटर है, वो आपका खराप हो सकता है, मेरा हुआ खराप कुछ रिजन के कारण से तो हो सकता है, लेकिन आप ऐसा ना करें, यहाँ पर कनेक्शन करने के बाद यह आप करें, और हो सकता है कि आपका खराप ना हो, कोई रिजन और हो सकता है कि मेरा खराप होने का, तो एक अच्छा दरगे से करेंगे तो कि आपको कोई दिक्कत ना हो तो चलिए फ्रेंड यहां पर मैंने लगा लिया हूं और यह कनेट कर लिया हूं कुछ इस तरह के साथ यहां पर एक कनेक्शन करके इस डिसी बग कन्वर्टर को उच कर पाएंगे अस्टर प्राउन का तो प्र और इसके आर्टपूड वोल्टेज को भी लिका लेंगे सारे कनेक्शन डाग्राम में दिया हूँ है उसी करनेशार यहां पर कनेक्शन हो रही है तो इस डाग्राम को मैंने ड्रो किया हूं अपने से जो कि आपको समझ में आ जाए कोई प्रोब्लम ना हो तो चलिए फ्रें एक दुसरी च्रिश बीच वाली पॉंट है इसमें कनेट करेंगा फ्रेंट तो छिव फ्रेंट इसको बीच वाली में कनेट कर लेते हैं और अगर फ्रेंड एक मैंनेच चेक किया बोल्टेज यहां पर अपर रेकए शलंब में तो यह उल्टा काम कर जाए थे फ्रेंग तो पूर्य पूर्य वोल्टेज मुझे मिल पा रही है यहां पर फ्रेंट जितना आपको चाहिए उतना भरेवल्ट वोल्टेज है ले सकते हैं फ्रेंट फिरेंट यह हमारा यहां पे प्रोग्लम हुई थी फ्रेंड यह जो रेड़ वायर है मैंने काट दिया है पर वोल्टेज कुछ ज्यादा हो रही है इसके लिए कपसीटर मतलब अबलेबल ने कपसीटर की जो कि उस वोल्टेज को जहल पाए यहां पर 25 वोल्ट मतलब 50 वोल्ट तक यहां पर वोल्टेज मिल रही है तो इसलिए मैं यहां पर इस कपसीटर में मात्र 20 वोल्ट के अंदर में रखेंगे तो यहां पर 15 वोल्ट का आसपास मिजे मिल रही है 15-18 तक का वोल्टेज मिजे मिल रही है इसलिए मैं यहां पर इस कनेक्श से एक उधर मैंने कनेक्शन कर दिया हूं और इसको डारटल यहां पर करदेंगें तार अमारा चोटा पड़ा तो सेयं कुछ इस्तरे के से कनेक्शन करना है करे के वायर को हटा दिने जो की डागरम है वापू सेम मैं ने दिखाया है और कुछ यहां पर changes नहीं है तो चलिए पर यहां पर होने के बाद मैंने यहां पर voltage आपको चेक करके दिखाता है देगे पर यहां पर 22 volt दिखा रही है तो एक थोड़ा capacitor का voltage बड़ जाती है लेकिन यहां पर यह लिए 13-18 volt ही रहती है तो चलिए पर यहां 4.201 voltage हो है हमारा साइस से regulate होके मिल पा रही है तो चलिए पर यहां पर के लेड़ी light आपको जला के दिखाते हैं काम कर रही है यहां बहुत ही अच्छा काम कर रही परेंट आप बहुत ही अच्छा कोई भी चेक करने के लिए बना सकते हैं तो जो लिए परेंट यहां पर एक डिस्प्ले लगाऊंगा इस जगा पर जो कि आपको voltage दिखाते रहे कब कितनी voltage मिल रही है तो यह डिस्प्रे मतलब यह voltmeter को आप लेना चाहते हैं तो यह डिस्प्रे में दिस्क्रिशन में दे दिया हैं वहां से जाके इस वोल्ट मेंटर को ले सकते हैं तो चलिए फ्रेंट यहां पर voltage 19 वॉल्ट 19 वॉल्ट है फ्रेंट और कोई दिक्यत ने उस समको तो चलिए फ्रेंट यह जो हमारा जो वोल्ट मेंटर हैं इसमें 30 वोल्ट तक दे सकते हैं पावर उसके बाद सेंसर का लग तो यहां पर डिसी वोल्ट मेंटर का महने नेगेटिव यहां पर कनेट कर दिया और इस पोजेटिव को इस व्रेज रेक्टि फायर में कनेट कर देएंगे पोजेटिव में यहां हमारा जो है बोल्ट मीटर चालू हो जागी तो यह 형मारा बोल्ट मीटर चालू हो चुका है और यह पिला वाले वायर को अभी 0 volt है, कोई voltage मैंने नहीं दिया, तो इस पीला वाले वायर को voltage देंगे, तो यह काम करेगी, ground और voltage, तो ground और वोल्टेज है, तो ground अमरा तो लगा हुआ है, यहां पर पलस में connect करेंगे, हमारा जो voltage है, accurate बताने लगेगी, तो चलिए फ्रेंट, पहले यहां पर दो वायर को जोड लेते हैं, जो कि मेरे, आउटपूट में मैंने जो लिया है, आउटपूट मतलब, आउटपूट मुझे जो लेना है, जासे मैं कोई भी चीज, कुमेंट को चेक करूंगा, तो चलिए फ्रेंट इस दो वायर को है भी मैं, मैंने connect कर लें, ताकि जल्दी से टूटे न तो चलिए फ्रेंट नेगेटिव को नेगेटिव में, और पोजेटिव को पोजेटिव के साथ यहाँ पे connect करेंगे, और यहाँ पे DC वोल्ट मीटर का पिला अले वायर को भी connect करेंगे, जो कि मैं accurate voltage बताते रहे, आउटपूट में मुझे कितना voltage मिल रही है यह फ्रेंट, चलिए यहाँ पे connect कर लिया हूँ, और हमारा जो है फ्रेंट connect हो चुका है, और मुझे accurate voltage यहाँ पे दिखा पा रही है, और इस वोल्ट मीटर का वीडियो नहीं देखा है, तो वोल्ट मीटर का वीडियो में, दिस्क्रिशन में दे दिया हूँ, वाद से वोल्ट मीटर का ब तो चलिए फ्रेंट इसको अब चेक करते हैं, और sort करके देखते हैं, देखिए फ्रेंट, easily sort करते हैं, तो कोई भी problem नहीं है, यहाँ पे कोई भी circuit आपका ज्यादा sort होगी, तो अभी DC booster 1 नहीं कर पाएगी, तो नार्मल 500 मिलियम्पेर तक आप यहाँ पे मुझ कर सकते हैं, और 501 एंपेर तक का जिसा भी टस्वर में लगाएंगे, तो चलिए फ्रेंट यहाँ पे एक आपको 12 वोल्ट का मोटर चला के दिखाएंगे, जूकि पारफूल मोटर है, यह हमारा मोटर है, इसको मैं चलाते हैं, तो चलिए फ्रेंट, वोल्टेज को 8, 11 वोल्ट तक चला पार रहे थी फ्रेंट, तो जो बात है रियल है फ्रेंट, यहाँ पर जितना भी एंपेर यह भी घीचती है जादा, तो यह डिसी बुष्टर उतना एंपेर नहीं दे पारी है, तो इसलिए और आगे वीडियो आने वाला फ्रेंट, आपको ज्यादा पारफूल डिसी आपको दिखाऊंगा, तो इसा भी में बना के आपको दिखाऊंगा, तो चलिए फ्रेंट यहाँ पे लो एंपेर मिलने करन में यहाँ पे डावड को डावड को परलेल में दोटो उच्कियाँ, जिससे आपको अच्छा खासाव आउटपूल मिले, और डावड यहाँ पे हेवी भी लगा सकते हैं, जिससे के आउटपूड में कमी ना आए, यहाँ पे कमी आ रहता है, इसलिए में यहाँ पे दोटो डावड में ने, परलेल में डावड को उच्कियाँ, नॉर्मल भी अब इसमें चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तुछलिए फ्रेंड आप ए मेंचे मिल रहा है, तेकिन 18V तक और के नहीं है फ्रेंड, 12V तक ही है, आपको 18V फॉल्स दिखाती है, कपिसेटर के वोल्टेज रहती है फ्रेंड, तो जो बात है रिजल है, तुछलिए फ्रेंड आप एक Bluetooth चेक करके दिखाते हैं, यह मारा Bluetooth है, इसको one करके दिखा हैं, और उसे ही हमारा जो Bluetooth कीट है, ओन होने लगी, देखिए फ्रेंड, यह मारा पैनल खराब है, फ्रेंड, उतना चास नहीं दिखा लेकिन हमारा जो Bluetooth कीट है, ओन हो चुगा है फ्रेंड, बहुत ही कमाल का, तो चलिए फ्रेंड, एक आपको मोईल भी ओन करके और चलिए फ्रेंड, यह हमारा जो है मोईल यहां पर ओपन करते हैं, मैं तो मोईल है फ्रेंड, लोग लगभग मोईल को ही दिक्कत होती है, बैटरी प्रोलम होती है, तो इसको मोईल को चेक करना रहता है, तो हम लोग चेक नहीं कर पाते हैं बिना बैटरी का, तो इसमें लगाएंगा इसको चेक करेंगा तो जिससे ही यहां पर उन करेंगा यहां पर एक दूपॉइंट वोल्टेज जो ड्रॉफ होगी तो समझ जाएंगे कि हमारा जो फोन है वन हो रही है जैसे कि यहां पर किया देखिए वोल्टेज थोड़ा सा ड्रोप मारा तो यह हमको रियली पता चल जाता है कि फोन यह हो सकते का आने वाले वीडिएओ में पेंपेर मेट के बारें भी बता दूंगा जहाँ से इंपेर कि लोडे ले रहा ही फोन वह भी पता चलेका तो फ्रेंट ये वीडियो कैसे लगा फ्रेंड लाइक और कोमेंट और जोए चनल पे नहीं हो प्लीज चनल को सब्सक्राइब करतें ताके जो भी लेटेस्ट वीडियो सब से पहले आप देख पाएंगा इसे इंट्रेस्टिंग वीडियो हमार चैनल पे मिलते रती फ्रेंट तब ते के लिए फिर फिर से नया वीडियो और आइसे इंट्रेस्टिंग वीडियो सब्सक्राइब करहां पिर से मिलते रती पाइब तके लिए फाई